नमस्कार दोस्तों, health info India YouTube channel में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं करेला खाने के फायदे और नुकसान के बारे में। करेला बेल में लगने वाला एक फल है जिसका उपयोग हम सब्जी और जूस बनाने में करते हैं। करेला की तासीर गर्म होती है या स्वाद में काफी कड़वा होता है, परंतु इसके गुणों से हमारे शरीर को काफी फायदा होता है। करेला में काफी कम मात्रा में कैलोरी होती है, इसलिए करेला मोटापा कम करने में कारगर होता है। करेला में विटामिन ए और बीटा कैरोटीन पाया जाता है, जो आंखों की रोशनी बढ़ाने में काफी कारगर होता है। करेले में भरपूर मात्रा में फास्फोरस पाया जाता है, जो कि पाचन संबंधी समस्याओं को भी ठीक करता है तथा हमारे भोजन को भी पचाने में काफी मददगार साबित होता है, जिससे हमें कब्ज या पेट संबंधी समस्या नहीं होती है और भूख भी खुलकर लगती है। करेले का उबला पानी या करेले का जूस पीने से किडनी की समस्या दूर होती है तथा किडनी से सक्रिय हानिकारक तत्व बाहर निकल जाते हैं। करेला खाने से हमारे शरीर की ऊर्जा बढ़ती है तथा हमें सुस्त होने से भी बचाती है। पेट संबंधी बीमारियों में करेले का जूस पीना चाहिए, इससे लीवर भी तंदुरुस्त होता है। करेले के जूस का रोजाना सेवन करने से इसके परिणाम जल्दी ही दिखने लगते हैं। करेला कैंसर, लीवर, पीलिया आदि बीमारियों में काफी लाभकारी होता है। करेले की पत्तियों या फल को गर्म पानी में उबालकर पीने से रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाया जा सकता है और जिससे कई प्रकार की बीमारियां ठीक हो जाती हैं। मधुमेह के रोगियों के लिए भी करेला काफी लाभदायक है। मधुमेह के रोगियों को 1/4 करेले के रस के साथ इतना ही गाजर का भी रस लेना चाहिए तथा उसका सेवन करना चाहिए। करेला खाना या इसके जूस पीने से हमारा खून भी साफ रहता है। खूनी बवासीर में 1 चम्मच करेले के रस में 1 चम्मच शक्कर मिलाकर पीने से काफी फायदा मिलता है। हाथ पैर में जलन, गठिया की समस्या में करेले के तेल की मालिश करके काफी फायदा मिलता है। हार्ट के रोगियों के लिए करेला एक रामबाण इलाज है। करेला हमारे हृदय की धमनियों में हानिकारक वसा को जमने से रोकता है, जिससे हमारा रक्त संचार सही तरीके से कार्य करता है और हार्ट अटैक आने का खतरा काफी कम हो जाता है। त्वचा रोग में भी करेले के रस का प्रयोग किया जाता रहा है। करेले में नींबू के रस के साथ त्वचा पर लगाने से त्वचा साफ और मुहासे खत्म होते हैं। करेले में एंटीऑक्सीडेंट विटामिन सी भी पाया जाता है। यह हमें सूर्य की यूवी किरणों से बचाता है। एंटीऑक्सीडेंट झुर्रियों को दूर करने में काफी मदद करता है। करेले में पॉलीपेप्टाइड पी या पी इंसुलिन भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो मधुमेह को रोकने में काफी कारगर साबित होता है। रक्त शर्करा को कम करने के लिए रोज सुबह खाली पेट करेले का जूस पीना चाहिए। रोज दिन में एक बार करेले से बनी कोई भी खाद्य सामग्री अवश्य खानी चाहिए। करेले में एंटी इंटॉक्सिकेशन गुण होते हैं, जो शरीर से विषैले पदार्थों को बाहर करता है तथा करेला शराब से लीवर में होने वाले नुकसान से भी बचाता है। आइए अब जानते हैं अधिक मात्रा में करेला खाने के क्या नुकसान हो सकते हैं। करेले का अधिक प्रयोग गर्भधारण करने की क्षमता को कम कर देता है, इसलिए गर्भधारण की इच्छा रखने वाली महिलाओं को करेला कम ही खाना चाहिए। गर्भावस्था में करेले का उपयोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि करेले के बीजों में मेमारचेरिन तत्व मौजूद होता है, जो गर्भवती महिलाओं के गर्भ में पल रहे बच्चे को नुकसान पहुंचा सकता है। करेले के अधिक सेवन से लीवर इन्फ्लेमेशन भी हो जाता है, जिसके कारण लीवर एंजाइम बढ़ाने लगते हैं और धमनियां अकड़ने लगती हैं। प्रेग्नेंट महिलाओं और लो ब्लड प्रेशर की बीमारी से ग्रसित लोगों को करेले का कम ही सेवन करना चाहिए। ऐसे ही करेला खाने के बहुत सारे फायदे और कुछ नुकसान देखने को मिलते हैं। उचित होगा कि आप इसका सीमित मात्रा में सेवन करें और आवश्यकता होने पर आप अपने चिकित्सक से परामर्श लें। अगर आपको करेले से जुड़ी जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और health info India YouTube channel को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपसे एक और नए किसी फ्रेश वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।